स्वागत है स्टूडेंट्स। क्वेश्चन है कि the expansion of an ideal gas of mass m at constant pressure P is given by the straight line B। ठीक है, अब यहाँ पे वॉल्यूम वर्सेस टेम्परेचर का हमको ग्राफ बनाया हुआ है। तो वॉल्यूम और टेम्परेचर के बीच का ग्राफ जो दिखाया जा रहा है वो B के थ्रू दिखाया जा रहा है, प्रेशर को यहाँ पे माना गया है कांस्टेंट। अब बोल रहा है कि then the expansion of the same ideal gas of mass 2m at a pressure 2p। तो अगर पहले मास m था, प्रेशर p था, तो उसके लिए ग्राफ जो था वॉल्यूम और टेम्परेचर के बीच में वो ग्राफ B से दिखाया गया। अब यहाँ पे बोल रहा है कि अगर हम सेम गैस लेते हैं लेकिन मास को लेते हैं डबल और प्रेशर को लेते हैं 2p, तो बताइए कि कौन सा straight line यहाँ पर अब हमको वॉल्यूम और टेम्परेचर के बीच में मिलने वाला है। तो इसके लिए तुमको एक फॉर्मूला याद करना पड़ेगा जो कि ideal gas इक्वेशन के लिए बहुत बार यूज होता है, PV equals to nRT। तो ये जो PV equal to nRT लिख रहे हैं, इसमें वॉल्यूम इक्वल टू क्या हो जाएगा, nR upon P into T, जहाँ पर N क्या है, नंबर ऑफ मोल्स। तो नंबर ऑफ मोल्स को तो हम लिख सकते हैं given mass by molecular mass. तो ये V equal to हो जाएगा given mass by molecular mass और R अपॉन P पहले से था इंटू T, ये आया। तुम देखो यहाँ पे तो ये जो V है वो T के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था पहले, क्योंकि प्रेशर कांस्टेंट था। बाद में हम लोग यहाँ पर मास को डबल करने वाले हैं और प्रेशर को भी डबल करने वाले हैं। तो नोट करना यहाँ पे तुम कि जो ग्राफ का स्लोप है, slope of the graph, slope of the graph वो यहाँ पर M R divided by M P है। Small m mass of the gas, R universal gas constant, capital M molecular mass, P pressure. तो ये जो, ये जो टर्म यहाँ पे देख रहे हो y equal to M X plus C से कंपेयर करो, ठीक है, तो y equal to M X plus C से कंपेयर करोगे तो ये जो m इंटू एक्स मतलब कि स्लोप इंटू एक्स एक्सिस और यहाँ पे y एक्सिस, तो y एक्सिस की जगह पे वॉल्यूम है, x एक्सिस की जगह पे टेम्परेचर है, तो ये मेरा स्लोप है। ये क्या है, मेरा स्लोप है। तो ये जो स्लोप है यहाँ पे हम लोग इसका यूज़ करने वाले हैं। तो अगर मेरा जो स्लोप है वो M R by M P है, तो अगर सपोज करो कि हम यहाँ पर मास को टू एम कर दें, आर तो चेंज होगा नहीं, मॉलिक्यूलर मास चेंज होगा नहीं, और प्रेशर को टू पी कर दे, तो ये टू आपस में कैंसिल हो जाएगा और मेरा जो स्लोप पहले था अभी भी वही रहेगा। दैट मीन्स कि जो ग्राफ हमको m मास और प्रेशर p के लिए मिल रहा था, अगर हम सेम गैस लेते हैं और मास को भी डबल और प्रेशर को भी डबल करके सोचते हैं कि मेरा वी टी ग्राफ चेंज हो जाएगा, वॉल्यूम वर्सेस टेम्परेचर का ग्राफ चेंज हो जाएगा, तो नहीं चेंज होगा, क्योंकि जो स्लोप पहले था अभी भी वही रहेगा। ये वाला टर्म और ये वाला टर्म दोनों डबल हुआ है, तो जिसकी वजह से टू कैंसिल हो जाएगा। तो इसीलिए जो ग्राफ पहले था अभी भी वही रहेगा और आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
तो आई होप तुमको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। Thank you.